हम लोग बात कर रहे थे भौतिक भूगोल के बारे में, और इसमें आपने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने पृथ्वी की जो गतियां हैं उन पर विस्तार से बात की हुई थी। और अगर आप लोग सिविल सर्विस और स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए क्लासें बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। और आप में से कई लोगों के ये भी सवाल रहते हैं, और भी आपके वनडे एग्जाम होते रहते हैं, क्या उनके लिए भी ये क्लासें देख सकते हैं? तो आप लोग एक काम करिएगा, आप लोग जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए। अगर आपके पेपर में या आपके सिलेबस में भौतिक भूगोल से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो ज़रूर आप लोग इन क्लासों को देखिएगा, फिर चाहे स्टेट लेवल के हों एग्जाम या सेंट्रल लेवल के हों। और हम लोग इतने विस्तार से पढ़ रहे हैं तो मुझे नहीं लगता है कि इससे कोई बाहर आपका क्वेश्चंस जाने वाला है। और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो जो आपका प्रीलिम्स का सिलेबस है ना, वो सभी आप लोगों को इसी प्ले प्लेलिस्ट सूची में क्रम बाई क्रम सब मिल जाएगा आपको, वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। और अभी तक आपने देखा है कि हम लोग इतिहास कवर भी कर चुके हैं। आज हमें अक्षांश, देशांतर और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा और समय कटिबंध के बारे में बात करनी है, यानी कि पृथ्वी के बारे में हमें बात करनी है। इस पर जो अक्षांश रेखाएं आप लोग देखते हैं, देशांतर रेखाएं देखते हैं और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा देखते हैं, जहां से आप देखते हैं कि समय तय होता है, और समय कटिबंध को हमें पढ़ना है। देखिए ये आप लोग देख रहे होंगे, एक आपको विषुवत रेखा देखने को मिल जाती होगी और नीचे फिर आप देखते होंगे इस तरह की रेखाएं खींची रहती हैं जिन्हें आप लोग अक्षांश रेखाएं कह देते हैं। देखिए ये मकर रेखा है, आप देखते होंगे कर्क रेखा हमारे भारत से भी गुजरती है, ठीक है। और ये आप देखिए उत्तरी ध्रुव हो गया, ये दक्षिणी ध्रुव आप लोगों को देखने को मिलेगा। ऊपर आप देखेंगे कि आपकी कितना नब्बे ऊपर आप लोगों को देखने को मिलेंगे अक्षांश से और नब्बे आपकी नीचे। और एक आप देखिए बीच में टोटल आप देखेंगे एक सौ इक्यासी होती हैं। और एक बात आप लोगों को और बता दूं, अगर देखिए एक सौ इक्यासी नहीं है ऑप्शन में, अगर एक सौ अस्सी भी है तब आप लोग टोटल एक सौ अस्सी लगा सकते हो वहाँ। और देखिए आप लोग यहाँ आप लोगों को और अच्छे से दिखाई दे रही होगी, नब्बे और नब्बे एक, एक जारी बीच में टोटल कितनी हो गई अस्सी, ठीक है। एक कोण भी आप लोग देख रहे होंगे, इन्हें विषुवतीय कोण भी कह देते हैं आप लोग। और अच्छे से देख लीजिए आप लोग, ये देशांतर आप लोगों को देखने को मिलेगी। जो आप देखिए उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को जो मिलाती हैं ना रेखाएँ, उन्हें ही आप लोग देशांतर कह देते हैं। एक सरल शब्दों में परिभाषा बता रहा हूँ, ठीक है। और ये आप देखेंगे कि आप देख रहे होंगे इस तरह से, देखिए। और ये आप देखिए अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा हो गई आपकी। और ये आप देखेंगे आपके कटिबंध हो गए, समय कटिबंध हो गए, उत्तरी शीत कटिबंध, फिर उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध, उष्ण कटिबंध, उष्ण कटिबंध, दक्षिण शीतोष्ण कटिबंध, दक्षिण शीतो शीत कटिबंध और ये दक्षिणी ध्रुव, ये आपको भूमध्य रेखा जीरो अक्षांश देखने को मिल जाएगी। इन्हीं सब के बारे में हमें एक सामान्य जानकारी देखनी है और इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं, तो इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए कि ना आते हों। सबसे पहले अक्षांश रेखाओं के बारे में हम लोग बात करते हैं। पृथ्वी के केंद्र से भूपृष्ठ पर भूमध्य रेखा के उत्तर और दक्षिण में एक यामोत्तर पर किसी भी बिंदु की कोणीय स्थिति जो अक्षों, अंशों, मिनटों और सेकंड में व्यक्त हो की जाती है उसे अक्षांश कहते हैं आप लोग। और जबकि अक्षांश रेखाएँ वह काल्पित रेखाएँ हैं जो एक ही अक्षांश को मिलाती हुई पृष्ठ अथवा मानचित्र पर खींची जाती हैं। और भूमध्य रेखा पर जीरो अक्षांश वृत्त आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये आप लोगों को अभी दिखाया भी है, देखिए इसी की बात हो रही है। देखिए जीरो आप लोगों को दिख रहा है, दिख रहा है या जीरो, देखिए है जीरो, ठीक है। और आप देखेंगे कि अक्षांश भूमध्य भूमध्य रेखा से हर स्थान पर समांतर रहकर ध्रुव तक अनेक वृत्तों का निर्माण करती है। वह यह वृत्त भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर छोटे होते जाते हैं और अक्षांश रेखाएँ जीरो से नब्बे डिग्री तक होती हैं। अब आप देखिए भूमध्य रेखा पर सबसे लंबी आप लोगों को दिखाई दे रही होगी। अब यहाँ आप लोग जाएँगे तो छोटी सी बचेगी, तो सबसे इनकी दूरियाँ कम होती जाएँगी। और फिर आप देखेंगे भूमध्य रेखा भूपृष्ठ को दो बराबर भागों में बांट देती है। एक तरह से आप बॉल लीजिए, उसके बीच में से काट दीजिए आप लोग, तो उसी तरह से आप देखेंगे ऊपर वाले हिस्से को आप लोग जीरो डिग्री से लेकर नब्बे डिग्री उत्तरी ध्रुव तक उसे उत्तरी गोलार्ध कर देते हैं आप लोग। और नीचे आप देखिए दक्षिण में आप देखेंगे जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री दक्षिणी ध्रुव तक इसे दक्षिणी गोलार्ध कर देते हैं। इसे आप लोग एक और देख लीजिए, ये आप देखिए दक्षिणी ध्रुव हो गया नीचे का भाग और ऊपर का भाग उत्तरी ध्रुव हो गया। तो इसे आसानी से आप लोग समझ लीजिएगा। और इस तरह से आप देखेंगे इस प्रकार अक्षांश रेखाएँ 90 डिग्री प्लस 90 डिग्री 180 होती हैं। और एक आप बीच की देखेंगे तो 181 भी आप लोगों को कई जगह ऑप्शन में देखने को मिलेगी। तो अगर ऑप्शन में आप देखिए 181 भी है तब भी आप लोगों को सही लगा देना है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा।
और उत्तरी गोलार्ध में साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी कर्क रेखा और साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर में उपध्रुव ध्रुव वृत्त और 90 डिग्री उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव गोलार्ध में साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी मकर रेखा और साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी उपध्रुव वृत्त और 90 डिग्री दक्षिणी गोलार्ध कहलाता है। यानी कि किसकी बात हो रही है, इसे आप लोग यहाँ और अच्छे से आप लोग देख लीजिए। देखिए ये आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये मकर रेखा हो गई, ये ऊपर कर्क रेखा हो गई। देखिए ये दक्षिणी ध्रुव वृत्त हो गया आपका, ये आप देखिए उत्तरी ध्रुव वृत्त हो गया साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर में और साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण में आ जाइए। और यहाँ नब्बे में आप देखें तो दक्षिणी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव, तो ये भी आप लोग पढ़िएगा। और अच्छे से अगर आप लोगों को जानना है तो इसीलिए तो कहता हूँ कि कम से कम आपके पास टाइम है तो एक से दो बार आप लोग NCERT बुक जरूर पढ़िएगा, उनसे और बेस आपका मजबूत होगा। और इस तरह से आप देखेंगे कि जीरो अक्षांश, जीरो डिग्री अक्षांश से एक डिग्री अक्षांश तक चाप की दूरी 111 किलोमीटर की होती है। कहने का मतलब है कि एक अक्षांश के बीच की दूरी कितनी होती है, 111 किलोमीटर। और जो पृथ्वी की पृथ्वी की गोलार्ध के कारण भूमध्य रेखा से ध्रुवों तक कम होती जाती है और भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने में इन अक्षांशों में दिन रात की अवधि में भी अंतर हो, होता जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। और यहाँ आप देखिए अक्षांश हो गई दिन की अवधि जीरो डिग्री पर बारह घंटे आप लोगों को देखने को मिलेगा। कहने का मतलब ये है, देखिए अगर आप लोग यहाँ जीरो डिग्री पर देखेंगे तो यहाँ बारह घंटे का दिन होगा और बारह घंटे की रात होगी, नॉर्मल सी बात है। लेकिन लेकिन क्या, लेकिन अगर सत्रह डिग्री पर आप लोग देखेंगे तो तेरह घंटे का दिन होगा। अगर इकतालीस डिग्री पर आप देखेंगे तो पंद्रह घंटे का दिन होगा। उनचास डिग्री पर अगर आप देखें तो सोलह घंटे का दिन होगा। और तिरसठ डिग्री पर आप देखें तो बीस घंटे का, और साढ़े छियासठ डिग्री पर आप देखेंगे तो चौबीस घंटे का दिन होता है। साढ़े सड़सठ डिग्री इक्कीस मिनट पर आप देखेंगे तो एक, एक महीने का होता है, और उनहत्तर डिग्री पाँच मिनट पर देखेंगे तो दो महीने का, और अठहत्तर डिग्री ग्यारह मिनट पर देखेंगे तो चार महीने का, और इस तरह से नब्बे डिग्री पर आप देखेंगे तो छः महीने का दिन होता है, और फिर आप देखें छः महीने की रात होगी। अगर मान लीजिए कि उत्तरी ध्रुव में दिन है छः महीने का, तो दक्षिणी ध्रुव में आपको देखने को मिलेगी छः महीने की रात देखने को मिलेगी। यानी कि अगर आप कहिए कि यहाँ कुंभकर्ण को भेज दिया जाता तो अच्छी बात रहती उसके लिए, ठीक है।
और अक्षांशों की अगर हम लोग बात करें latitude, तो अक्षांश भूमध्य रेखा से उत्तर और दक्षिण एक यामोत्तर पर किसी बिंदु की कोणिक स्थिति जो अक्षों, अंशों, मिनटों और सेकंडों में व्यक्त की जाती है। अक्षांश रेखाएं कल्पित रेखाएं जो एक ही अक्षांश को मिलाती हैं या जीरो से नब्बे डिग्री उत्तर और दक्षिण में देखने को मिलेंगी। आप लोगों को बता भी चुका हूं। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को आप लोग कर्क रेखा के नाम से जानते हैं और साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश को आप लोग उपध्रुव के वृत्त के नाम से जानते हैं। एक कई बार आप देखते हैं प्रीलिम्स में क्वेश्चंस पूछ लेता है, कई बार आप देखते होंगे कि आपका वनडे एग्जाम में भी इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं। और आप देखेंगे नब्बे डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव के नाम से जानते हैं और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को मकर रेखा के नाम से जानते हैं। एक बार आपको फिर से दिखा देता हूं, परेशान मत होइएगा। देखिए इसे आप लोग क्या कहते हैं, विषुवत रेखा कहते हैं। फिर आप जाइए साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में तो आप देखेंगे इसे मकर रेखा कहते हैं। और साढ़े छियासठ डिग्री अगर आप जाएं दक्षिण में ही तो आप देखेंगे इसे दक्षिण ध्रुव वृत्त कहते हैं और नीचे इसे दक्षिणी ध्रुव करते हैं। और इसी तरह से आप लोग उत्तर में जाइए, ये आपका हो गया क्या, विषुवत रेखा। यहाँ से साइड साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में जाएंगे तो ये कर्क रेखा हो गई और साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर में जाएंगे तो आप देखेंगे उत्तरी ध्रुव हो गया और ये उत्तर ध्रुव हो गया। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और अक्षांश बढ़ने से दिन की लंबाई बढ़ती है, अक्षांश बढ़ने से दिन की लंबाई बढ़ती है। और देशांतर जीरो डिग्री देशांतर के पूर्व और पश्चिम में कोणीय दूरी से मतलब है देशांतर रेखाएं उत्तर और दक्षिण ध्रुव को मिलाने वाली रेखाएं होती हैं। पहले आप भी आपको बताया है। यहां आप लोग देख लीजिए, देखिए इसे मिला रही है ना, मिला रही उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को, इसी को आप लोग क्या कहते हैं, देशांतर रेखाएं कह देते हैं। और प्रति पंद्रह डिग्री देशांतर पर एक घंटे का अंतर आप लोगों को देखने को मिलेगा। यानी कि आप देखिए कि चार मिनट का एक अगर देशांतर आप लोग बढ़ते हैं तो आप देखें एक डिग्री देशांतर बढ़ते हैं तो आप देखेंगे चार मिनट का समय बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आप लोग और एक घंटे अगर आप देखेंगे तो पंद्रह डिग्री देशांतर पर एक घंटे का अंतर देखने को मिलेगा। मान लीजिए कि आप देखिए एक आपकी यहाँ है, ठीक है, और यहाँ से आप लोग एक देशांतर जैसे ही बढ़ेंगे यहाँ तो आप देखेंगे चार मिनट बढ़ जाएगा और पीछे जाएंगे तो चार मिनट घट जाएगा, ठीक है। एक सौ अस्सी देशांतर अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कल्पित है और पश्चिम की ओर दिन घटता है और पूर्व की ओर दिन बढ़ता है। आपको जैसा कि बताया है, क्या बताया है मैंने कि आप देखिए इस तरफ आप जाएंगे तो घटेगा और इस तरफ जाएंगे तो आप बढ़ेगा, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और यहाँ आप देखिए एक सौ अस्सी जो आप देखिए अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा मानी गई है, इस तरफ आप जाएंगे तो घटेगा टाइम और इस तरफ जाएंगे तो आप लोग बढ़ेगा, ठीक है।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। पश्चिम की ओर क्या होता है? दिन घटता है और पूर्व की ओर दिन बढ़ता है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा की बात करें, एक आप देखिए दुनिया भर में अगर समय की बात की जाए, अभी 24 घंटे होते हैं और आप देखते हैं कि एक समय तय कर लिया जाता है, लेकिन आप सोचिए अगर इस, इस तरह की रेखा ना होती तो आप देखते हैं विवाद ही बना रहता। तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 15 देशांतर पर एक घंटे का अंतर आ जाता है और 90 डिग्री देशांतर पर 6 घंटे का अंतर आ जाता है और 180 देशांतर पर 12 घंटे और 360 देशांतर पर आप देखेंगे आपकी 24 घंटे का अंतर आ जाता है। तो ये आप जरूर याद रखिएगा, देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी है? 360। और इस समय समस्या के समाधान के लिए पृथ्वी के स्थल खंडों को छोड़ते हुए पृथ्वी पर 180 यामोत्तर एक काल्पनिक रेखा निर्धारित की गई और इसे ही आप लोग अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कह देते हैं। क्या कह देते हैं? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कह देते हैं इसी को, ठीक है। ये आप देखिए कई जगह मुड़ी हुई है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। देखिए बेरिंग सागर के यहाँ, यहाँ भी आप देख लीजिए, अलास्का देख रहे हैं आप, यहाँ भी फिजी द्वीप के पास भी आप देख रहे हैं इसे। और इसे इस रेखा को पार करते समय एक दिन एक दिन घंटा या बढ़ा दिया जाता है और घटा बढ़ा दिया जाता है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि अगर आप लोग इसकी तरफ आ रहे हैं तो एक दिन बढ़ जाएगा और इसकी तरफ जा रहे हैं, पीछे जा रहे हैं तो दिन घट जाएगा, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यदि कोई जलयान इस तिथि से पश्चिम की ओर यात्रा करता है तो वह एक दिन छोड़ देता है और यदि वह सोमवार को इस देशांतर को पार करेगा तो अगला दिन वहां मंगलवार ना होकर बुधवार होगा, ठीक है। और यदि 27 जनवरी को इस रेखा को पार किया है उसने तो अगला दिन 28 जनवरी नहीं होगा, एक दिन छोड़कर 29 जनवरी होगा। इसके अतिरिक्त यदि कोई जलयान इस तिथि से पूर्व की ओर, यानी कि इस तरफ, इस रेखा से मान लीजिए ये रेखा है और अगर इस रेखा से इस तरफ जाता है, पूर्व की ओर यात्रा कर रहा है, तो वह जिस दिन इस रेखा को पार करेगा वह दिन दोबारा गिनेगा इसे। और यदि उसने सोमवार को पार किया है तो सोमवार ही मानेगा वो, ना कि मंगलवार मानेगा। यदि उसने यह रेखा 24 जनवरी को पार किया है तो अगला दिन उसके लिए 24 जनवरी ही मानेगा, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और देशांतर और समय की बात करें अगर हम लोग, तो मान लीजिए न्यूयॉर्क में 74 डिग्री, आप देखिए वेस्ट में क्या समय होगा जब कि ग्रीनविच में दोपहर के 12 बजे हो।
तो आप देखेंगे एक देशांतर बराबर चार मिनट का अंतर होता है, आपको बता चुका हूँ। और चौहत्तर देशांतर पर आप देखेंगे चार इंटू आप देखेंगे कि चौहत्तर अपॉन आप देखेंगे तीन सौ साठ, यानी कि चार घंटे छप्पन मिनट। न्यूयॉर्क पश्चिम में है तो आप देखेंगे बारह घंटे में से बारह में से चार घंटे छप्पन मिनट घटा देंगे, इस तरह से सात चार ए एम समय होगा वहाँ, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग निकाल सकते हैं। अगर पीछे जा रहे हैं तो आप देखिए घटेगा और आगे जा रहे हैं तो जुड़ेगा, तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। उदाहरण के लिए आप देखिए 114 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित कैंटून में क्या समय होगा, जबकि न्यूयॉर्क में चौहत्तर डिग्री पश्चिम देशांतर पर स्थित है में 11 बजे हुए हैं, 11 पीएम, ठीक है, सुबह का टाइम है 11। तो कैंटून और न्यूयॉर्क में देशांतीय अंतर आप देखेंगे 114 डिग्री पूर्वी ग्रीन ग्रीनविच से चौहत्तर डिग्री पश्चिमी ग्रीनविच से 188 होगा। और एक देशांतर पर आप सभी जानते हैं चार मिनट का अंतर होता है, और 188 देशांतर पर आप देखेंगे चार इंटू एक सौ अट्ठासी अपॉन तीन सौ साठ, इस तरह से बारह घंटे बत्तीस मिनट। और कैंटून पूर्व में स्थित है तो इसमें आप देखेंगे कि बारह घंटे बत्तीस मिनट जोड़ देंगे। आपको बताया ना कि अगर पूर्व की ओर जा रहे हैं तो जोड़ेंगे और पश्चिम की जा, ओर जा रहे हैं तो घटाएंगे। इस तरह से आप देखेंगे कि कैंटून का तेईस घंटे होगा इसमें, ठीक है, और बारह घंटे बारह घंटे प्लस पैंतीस बत्तीस मिनट, इस तरह से आप देखेंगे कि पैंतीस घंटे बत्तीस मिनट होगा। चौबीस घंटे ग्यारह घंटे बत्तीस मिनट, यानी कि ग्यारह बजकर बत्तीस ए एम हो रहा होगा वहाँ। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन याद रखिएगा बड़ी बड़ी बातें हो जाती हैं। अक्षांश की बात करें अगर हम लोग तो किसी दिए गए बिंदु की विषुवत वृत्त से उत्तर या दक्षिण की कोणीय दूरी को की माप को हम लोग अक्षांश कहते हैं। और ग्लोब पर पश्चिम से पूर्व की ओर खींची गई काल्पनिक रेखा अक्षांश है और जिसे अंश में प्रदर्शित किया जाता है। सभी अक्षांश रेखाएं समांतर होती हैं और इनकी संख्या 180 है और अंश में प्रदर्शित की जाती है। अगर आपके ऑप्शन में 181 है तब भी आप लोग सही लगाएंगे, ठीक है। दो अक्षांशों के मध्य की दूरी आप देखेंगे 111 किलोमीटर की होती है, लेकिन ये अक्षांश के पास भी आपको विषुवत रेखा के पास देखने को मिलेगा। और विषुवत रेखा विषुवत वृत्त जीरो डिग्री अक्षांश को प्रदर्शित करता है और विषुवत वृत्त के उत्तर के सभी अक्षांश उत्तरी अक्षांश और दक्षिण के सभी अक्षांश दक्षिणी अक्षांश कहलाते हैं। और पृथ्वी पर खींचे गए अक्षांश वृत्तों में विषुवत वृत्त सबसे बड़ा है और इसकी लंबाई आप देखेंगे चा-, चालीस हजार उनहत्तर किलोमीटर देखने को मिलेगी। कुछ महत्वपूर्ण अक्षांश देख लीजिए। कर्क वृत्त और कर्क रेखा एक तरह से धरातल पर उत्तरी गोलार्ध में विषुवत वृत्त से साढ़े तेईस डिग्री अंश की कोणीय दूरी पर खींचा गया काल्पनिक वृत्त होता है। मकर वृत्त ये धरातल पर दक्षिण गोलार्ध में विषुवत रेखा से साढ़े तेईस डिग्री अंश की कोणीय दूरी पर खींचा गया काल्पनिक वृत्त होता है। आर्कटिक वृत्त या धरातल पर उत्तरी गोलार्ध में विषुवत रेखा से अंश की कोणीय दूरी पर खींचा गया काल्पनिक वृत्त होता है। और अंटार्कटिक वृत्त ये धरातल पर दक्षिणी गोला दक्षिण गोलार्ध में विषुवत वृत्त से अंश की कोणीय दूरी पर खींचा गया काल्पनिक वृत्त होता है। और वहीं अगर हम देशांतर की बात करें तो आप देखेंगे कि किसी स्थान की कोणीय दूरी जो प्रधान यामोत्तर जीरो डिग्री ग्रीनविच के पूर्व व पश्चिम में होती है, देशांतर कहलाती है। और यह यह इन दोनों में से किसी भी दिशा में 180 तक मापी जाती है। यानी कि अगर आप लोग देखना चाहें तो देख लीजिए 180 इस तरफ और 180 इस तरफ, यानी कि 360 टोटल। और वहीं अगर हम लोग विषुवत रेखा की बात करें तो ये आप देखिए विषुवत रेखा हो गई, अक्षांशों की बात हो रही, ऊपर 90 नीचे 90, ठीक है, 180, और बीच की एक जोड़ दी जाती है तो टोटल 181 हो जाती है। और इसमें आप देखेंगे किसी स्थान की कोणीय दूरी जो प्रधान यामोत्तर जीरो ग्रीनविच के पूर्व व पश्चिम में होती है देशांतर कहलाती है, और यह इन दोनों में से किसी भी दिशा में 180 तक होती है। और इसी से आप देखते हैं और इसी से तक होती है। और एक देशांतर की भूमध्य रेखा पर दूरी 111.32 किलोमीटर होती है लगभग, जो ध्रुवों की ओर कम होती जाती है। और इन्हें बेहद वृत्त भी कहते हैं। इंग्लैंड के ग्रीनविच स्थान से गुजरने वाली रेखा को जीरो देशांतर रेखा या ग्रीनविच रेखा कहा जाता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और पृथ्वी 24 घंटे में 360 अंश देशांतर घूमती है और इसलिए पृथ्वी का घूर्णन गति 15 अंश देशांतर प्रति घंटा या फिर प्रति 4 मिनट में एक देशांतर होता है। और यहाँ देशांतर रेखाएँ आप लोग देख भी रहे होंगे, देख लीजिए, ठीक है। ये पश्चिमी देशांतर हो गई, ये पूर्वी देशांतर आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। और देखिए एक 180 देशांतर है और ये आप देखिए कहाँ कहाँ से आपको देखने को मिलेगी, बेरिंग सागर, ये आप देखिए अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा भी इसे मान ले जाते हैं। और देखिए समय आगे और समय पीछे, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। कुछ महत्वपूर्ण देशांतर, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा अठारह सौ चौरासी में वॉशिंगटन में हुए एक समझौते के अनुसार 180 डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं और यह रेखा प्रशांत महासागर में उत्तर से दक्षिण तक फैली हुई है और अनेक द्वीपों को काटने के कारण इस रेखा को 180 देशांतर से कहीं-कहीं खिसका दिया गया है। और ये आप लोगों को साफ दिख भी रहा होगा, दिख रहा है, देखिए ये सामने आ रही है लेकिन यहाँ खिसका दिया गया है इसे, फिर ऐसे इस तरह से, ठीक है। इसीलिए कहता हूं कि मैप का सहारा लेकर अगर आप लोग कुछ पढ़ते हैं तो लंबे समय तक आपको याद भी रहेगा, ठीक है। और उत्तर में पूर्व की ओर झुकाव बेरिंग जलसंधि और पूर्वी साइबेरिया में एक समय रखने के लिए किया गया है ये।
और उत्तर में पश्चिम, उत्तर में पश्चिम की ओर झुकाव एलू एल्यूसियन द्वीप और अलास्का में एक ही समय दर्शाने के लिए किया गया है। और दक्षिण पूर्व की ओर झुकाव Ellice, Wallis, Fiji, Tonga, New Zealand, Australia में एक ही समय रखने के लिए किया गया है। यह अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को पार किया जाता है तो तिथि में एक दिन का परिवर्तन हो जाता है। कोई यात्री यदि पूर्व से पश्चिम की ओर एशिया से उत्तरी अमेरिका की ओर जा रहा है तो दिशा में अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को पार करेगा तो वह एक दिन पीछे यानी कि शुक्रवार से बृहस्पति हो जाएगा। और इसी तरह कोई यात्री यदि पश्चिम से पूर्व की ओर जा रहा है तो उत्तरी अमेरिका से एशिया की ओर, तो यात्री को वह एक दिन आगे बृहस्पति से शुक्रवार हो जाएगा, यानी कि एक दिन का अंतर रहेगा। ठीक है, अगर अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर मध्यरात्रि है तो यदि एशियाई भाग की तरफ शुक्रवार है तो अमेरिका की तरफ आप देखें गुरुवार आपको देखने को मिलेगा, यानी कि हम लोग आगे चलते हैं। और ग्रीनविच मीन टाइम इंग्लैंड के निकट शून्य देशांतर पर स्थित ग्रीनविच वेधशाला से गुजरने वाली काल्पनिक रेखा को प्राइम मेरिडियन भी कहा माना जाता है। और ग्रीनविच यामोत्तर जीरो डिग्री देशांतर पर है जो ग्रीनलैंड व नॉर्वेजियन सागर, Britain, France, Spain, Algeria, Mali, Burkina Faso, Ghana, दक्षिण अटलांटिक समुद्र से गुजरता है। और प्रमाणिक समय, चूँकि विभिन्न देशांतरों पर स्थित स्थानों का समय स्थान स्थानीय समय भिन्न भिन्न होता है और इसके कारण एक बड़े विशाल देश में एक कोने से दूसरे कोने के स्थानों के बीच के समय बड़ा अंतर पड़ जाता है। और अभी भी आप देखिए कि हमारे अगर आप लोग कहाँ, अगर आप लोग इस तरफ आइए गुजरात की तरफ तो अलग देखने को मिलेगा, और आप लोग अगर इस तरफ पूर्वी भारत में जाते हैं मिजोरम, नागालैंड की तरफ तो अलग अलग आप लोगों को देखने को मिलता है और बड़ा समय अंतर देखने को मिलता है। और इसके फलस्वरूप तृतीयक व्यवसायों के सेवा कार्यों में बड़ी बाधा भी उत्पन्न होती है। और इस बाधा पर समय की गड़बड़ी को दूर करने के लिए सभी देशों में किसी एक देशांतर रेखा के स्थानीय समय को सारे देश का प्रमाणिक समय माना जाता है। साढ़े बयासी डिग्री आप लोगों ने सुना होगा देशांतर। और उस देश की तमाम घड़ियां उसी स्थान के स्थानीय समय के अनुसार चलती हैं। और इसी प्रकार किसी देश के में सभी स्थानों पर माने जाने वाले ऐसे समय को प्रमाणिक अथवा मानक समय कहते हैं। और हमारे देश यानी कि भारत में साढ़े बयासी डिग्री, बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर रेखा जो मानक मध्याह्न रेखा मानी जाती है, और इस मध्याह्न रेखा को स्थानीय समय सारे देश का मानक समय माना जाता है और इसी को भारतीय मानक समय आप लोग कहते हैं। और भारत का प्रमाणिक समय ग्रीनविच माध्य समय से पाँच घंटे तीस मिनट आगे देखने को मिलेगा। ठीक है, और पृथ्वी पर समय निर्धारण, तो समय का ज्ञान देशांतर रेखा से होता है और एक देशांतर का अंतर चार मिनट होता है। और चूंकि पृथ्वी के पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है तो पूर्व की ओर बढ़ने पर चार मिनट बढ़ता है और पश्चिम की ओर घटने जाने पर पाँच चार मिनट कम होता है एक देशांतर पर। तो आप लोग कहीं का भी आप लोग टाइम आराम से निकाल सकते हैं। ठीक है, स्थानीय समय की बात करें तो स्थानीय समय वह समय है जो कि सूर्य के अनुसार हर देशांतर पर निकाला निकाला जाता है, और जब सूर्य उस देशांतर पर लंबवत चमके तो उसे दोपहर यानी कि बारह बजे मान लेते हैं और इसे स्थानीय समय कहते हैं। और यह प्रत्येक देशांतर पर चार मिनट के अंतर में से भिन्न होता है। और भारत में साढ़े बयासी डिग्री अंश पूर्वी देशांतर रेखा के समय को मानक समय माना गया है, और जो इलाहाबाद के निकट नैनी से गुजरती है। कहाँ से? नैनी से गुजरती है। और भारत का मानक मानक समय समय ग्रीनविच मीन टाइम से आप देखेंगे कि आपका कितना, ये आपको मालूम होना चाहिए कि साढ़े पाँच घंटे आगे है, पाँच घंटे तीस मिनट, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, इसके बारे में। एक क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है कि मानक समय रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है, क्या कितने राज्यों से होकर गुजरती है, ये कई बार आप देखते हैं कि क्वेश्चंस पूछ लेता है। मानक समय रेखा कितने राज्यों से गुजरती है? साढ़े बयासी डिग्री। तो एक बार आप लोग चलिए, अब आप लोग कहेंगे कि भारत का map दिखा दीजिए आपको, आप लोगों की बात तो सुननी ही पड़ेगी। देखिए हमारा प्यारा भारत है, क्या है? हमारा प्यारा भारत है। और आप देखते हैं कि जब पूर्वी भारत में चुनाव होते हैं ना इस तरफ, तो ये मांग उठती रहती है कि यहाँ भी एक क्या होना चाहिए, समय होना चाहिए, समय रेखा होना चाहिए, कटिबंध। तो ये आप देखेंगे कि यहाँ कहाँ से गुजरती है, इलाहाबाद के नैनी से, तो उत्तर प्रदेश से गुजरती है ये। फिर आप आ जाइए कहाँ, उत्तर प्रदेश से मध्य प्रदेश आ जाइए, मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ आ जाइए, उड़ीसा आ जाइए, और उड़ीसा से आप लोग आंध्र प्रदेश आ जाइए। पाँच राज्यों से होकर गुजरती है आपकी मानक समय रेखा। कौन कौन सा है? उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है और आंध्र प्रदेश है। क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। और कर्क रेखा कितने राज्यों से गुजरती है, ये भी क्वेश्चंस कई बार पूछता है। तो किसकी बात हो रही? इसकी बात हो रही, इसकी कर्क रेखा की साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश की। ये कितने राज्यों से गुजरती है, ये आप देखिएगा कि ये इसकी बात हो रही है, ठीक है। भारत से तो गुजरता है देखिए, लेकिन कितने राज्यों से गुजरता है हमारे? तो इसमें सबसे पहले आप लोग आ जाइए कहाँ, सबसे पहले आपको चलना है गुजरात। गुजरात पहुँच चुके हैं। गुजरात से चलिए आप लोग कहाँ, गुजरात से आ जाइए आप लोग राजस्थान, मध्य प्रदेश आइए, छत्तीसगढ़ आइए, झारखंड आइए, पश्चिम बंगाल आइए, छह हो गए। और फिर आ जाइए आप लोग त्रिपुरा और मिजोरम। इस तरह से टोटल आठ राज्य हो गए आपके। आठ राज्यों से आपकी कर्क रेखा गुजरती है और मानक समय रेखा कितने से? पाँच राज्यों से गुजरती है। ठीक है, ये क्वेश्चंस नॉर्मल है, लेकिन क्वेश्चंस पूछ लेता है। क्या पूछ लेता है? कई बार पूछ लेता है। ठीक है, अगर कर्क रेखा पर स्थित देश देखें, अगर हम लोग कर्क रेखा पर स्थित अगर देश आप लोग देखना चाहें तो बहुत सारे देश इसमें देखने को मिलेंगे आप लोगों को। क्या देखने को मिलेंगे? बहुत सारे देश आपको देखने को मिलेंगे, अठारह देश लगभग देखने को मिल जाएँगे इसमें। आप देखिए Mexico, Algeria, Algeria, Mali, Mauritania, Egypt, Niger, Myanmar, संयुक्त अरब अमीरात, बहामास, ताइवान, ओमान, चाड, चीन, बांग्लादेश, मोरक्को, सऊदी अरब, भारत, लीबिया। और एक आपने देखा होगा कि जब हम लोग वर्ल्ड ज्योग्राफी कवर कर रहे थे वर्ल्ड मैप के जरिए, तो उसमें एक एक देश को आपको दिखाया भी था, तो आप लोग जरूर जाकर देखिएगा उन्हें। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और भूमध्य रेखा पर अगर हम लोग देशों की संख्या बात करें, किसकी बात हो रही है? इसकी बात हो रही है, यानी कि आप लोग देखिए इसकी बात हो रही है जीरो डिग्री। तो भूमध्य रेखा पर कौन कौन से देश आप देखिए देखने को मिलेंगे? यूनाइटेड किंगडम हो गया, फ्रांस, स्पेन, अल्जीरिया और माली, बुर्किना फासो, घना, टोगो देखने को मिलेगी। ठीक है, उत्तर से दक्षिण तक ये आठ देशों देश हैं जो शून्य डिग्री देशांतर यानी कि प्रधान या उत्तर रेखा पर आपको देखने को मिलेगी, तो ये भी याद रखिएगा। मकर रेखा पर अगर हम लोग देखें, ये साढ़े तेईस डिग्री जो दक्षिण में आप देखते हैं ना, इसी को होती है मकर रेखा बोलते हैं। ये Brazil, Paraguay, Argentina, Chile, Australia, Madagascar, Mozambique, दक्षिण अफ्रीका, बोत्सवाना, नामीबिया आया। हमारे यहाँ से आप देखिए केवल आपकी कौन सी जाती है, केवल हमारे यहाँ से कर्क रेखा जाती है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। Mozambique, Argentina, Madagascar, Chile, Australia, Namibia और आप देखेंगे Botswana, South Africa, Brazil, Paraguay, इन सभी से जाती है आपकी मकर रेखा। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, आप लोग याद रख सकते हैं आराम से। ठीक है, और इस तरह से आप देखिएगा भारत का मानक समय ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पंद्रह घंटे आगे, माफ करिए साढ़े पाँच घंटे आगे है। और मध्यरात्रि की स्थिति में साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी व दक्षिणी आर्कटिक व अंटार्कटिक वृत्त अक्षांश पर होती है, जहां ग्रीष्म काल में सूर्य क्षितिज से नीचे नहीं जा पाता है। और विश्व को चौबीस समय किया गया है और समय जोनों को ग्रीनविच मीन टाइम व मानक समय में एक घंटे के अंतराल के आधार पर विभाजित किया गया है। अंतरिक्ष और सौरमंडल, इसके बारे में पीछे भी पढ़ा हुआ है हम लोगों ने। पृथ्वी के ऊपर जो आकाश दिखता है उसे अंतरिक्ष कह, कहलाता है। अंतरिक्ष का प्रारंभ और अंत अनंत है और वेदों में इसे नीति कहा गया है, नीति की संज्ञा दी गई है। अंतरिक्ष इतना विशाल है कि इसमें सदैव अंधेरा रहता है और अंतरिक्ष अंतरिक्ष में अनेक तारागण ठोस, द्रव और गैसीय पदार्थों से बने होते हैं, जिन्हें आकाशीय पिंड कहते हैं आप लोग। आकाशीय पिंड छोटे, बड़े, गर्म, ठंडे, तेज गति, धीमी गति वाले, प्रकाशहीन, प्रकाशवान होते हैं और यह आकाशीय पिंड गतिशीलता के कारण एक निश्चित मार्ग पर घूमते हैं और प्रत्येक पिंड एक दूसरे को अपने गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण आकर्षित करते हैं और जिससे प्रत्येक पिंड अपने स्थान पर टिका रहता है। अगर ये गुरुत्वाकर्षण शक्ति ना होती तो आप देखिए जिस तरह से रोड पर आप लोग एक्सीडेंट देख लेते हैं ना, इसी तरह से आपको देखने को मिलता है। अंतरिक्ष में प्रत्येक तारा गुरुत्वाकर्षण के कारण शून्य में लटका हुआ है और सूर्य के बाद पृथ्वी से सबसे निकट का तारा प्रोक्सिमा सेंचुरी है, जो आप देखेंगे साढ़े चार प्रकाश वर्ष दूर देखने को मिलेगा। बिटेलग्यूज 109 प्रकाश वर्ष और रीगल तारा आप देखेंगे पाँच सौ चालीस प्रकाश वर्ष दूर देखने को मिलेगा। अंतरिक्ष में चारों, अंतरिक्ष में तारों के चतुर्दिक चक्कर लगाने वाले ग्रह उपग्रह हैं और प्रत्येक तारे का अपने ग्रह उपग्रह के साथ एक परिवार होता है जिसे आप लोग सौरमंडल कहते हैं। और इस सौरमंडल में तारे के नक्षत्र समूह, नक्षत्र समूह के तारा, तारकपुंज, निहारिका जिसे ब्रह्मांड भी कहते हैं। अंतरिक्ष में एक अरब ब्रह्मांड है और पृथ्वी और सौरमंडल ऐरावत पथ नामक आकाशगंगा निहारिका में आते हैं। और आकाशीय पिंड में निहारिका, आकाशगंगा, तारामंडल, क्वेसर, ग्रह, उपग्रह, उल्का, धूमकेतु, पुच्छल तारे आदि देखने को मिलेंगे। हैली ने इन्हें सौर परिवार का सदस्य माना है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। पुच्छल तारे की पूंछ लंबी होती है और इसके तीन भाग होते हैं, शीश, मध्य पिंड और पूंछ। इनको the Viking spirit, temple de arrest आदि अनेक पुच्छल तारे हैं जो उनके खोजकर्ताओं के नाम पर हैं। और सूर्य भी एक तारा है और यह पृथ्वी से आप देखेंगे कितना, नौ करोड़ तीन लाख, देख रहे हैं आप लोग, मील दूर है। सूर्य के मध्य भाग के ऊपर उसका वायुमंडल आपको देखने को मिलेगा, तो ये भी याद रखिएगा इसके बारे में। और वायुमंडल में सूर्य, वायुमंडल में आप देखेंगे कि वायुमंडल में सूर्य ग्रहण के समय तृप्त गैसों की आंधी देखी जा सकती है जो लपटें बनाती है, और सूर्य की उठती हुई इन लपटों को सौर ज्वालाएं कहते हैं। और सूर्य की सतह पर धब्बे का मध्य प्रच्छाया और किनारे का भाग उपछाया कहलाता है। और ये आप देखिए सूर्य के चारों ओर की पट्टी सूर्य का मुकुट कोरोना आंख से दिखाई देने वाला भाग कहलाता है। और हमारे सौर परिवार में बुध, शुक्र, पृथ्वी, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, कुबेर, यम ग्रह हैं। ये सभी पीछे देख चुके हैं, ठीक है। और बुध ग्रह सूर्य के सबसे पास देखने को मिलेगा, नेपच्यून ग्रह सबसे दूर देखने को मिलेगा, बृहस्पति ग्रह सबसे बड़ा है और बुध ग्रह सबसे छोटा है। पृथ्वी का चंद्रमा उपग्रह एक है और एक ही इसका उपग्रह है। शुक्र और ग्रह पृथ्वी के सबसे पास देखने को मिलेगा। शनि के आप देखें, ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए, शनि के बयासी हो चुके हैं, इसके बढ़ चुके हैं। सबसे ज़्यादा आप देखेंगे किसके हो चुके हैं, शनि ग्रह के उपग्रह हो चुके हैं। फिर आप देखेंगे कि आपकी बृहस्पति के हैं, शनि, शनि के उपग्रहों की संख्या अगर हम लोग देखें तो 82 हो चुकी है इनकी, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, बयासी हो चुकी है। और बृहस्पति के पास 79 है, उन्यासी है। तो अब आप देखेंगे कि शनि आगे निकल चुका है और ये बढ़ते रहते हैं, तो इस पर ज़्यादा परेशान नहीं होना है। बुध को भोर का तारा, नई नई खोज होती रहती है ना, बुध को भोर का तारा कहते हैं, शुक्र को संध्या का तारा कहते हैं। ये वन डे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल आंतरिक ग्रह कहलाते हैं, जबकि बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण यम बाहरी ग्रह कहलाते हैं। हमारी सौरमंडल में ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह, राशियां, निहारिकाएं, उल्काएं भी हैं। और पृथ्वी उनकी आकृति या गतियां और ग्रह संबंध। ये बेबीलोनिया वासियों ने पृथ्वी को वृत्ताकार, चपटी और अरस्तु, पाइथागोरस, वराहमिहिर, आर्यभट्ट, अरिस्तार्चस, एराटोस्थनीज और टोलमी ने पृथ्वी को गोल माना है। कॉपरनिकस ने गेंद के समान गोल, न्यूटन ने नारंगी के समान गोल, पृथ्वी पर चपटी, जीन्स ने नाशपाती के आकार का और जॉन हर्शल ने पृथ्वी को पृथ्वी के आकार का माना है। सबने अपने अपने हिसाब से कह दिया है। और हमारी पृथ्वी की आकृति लद लध्वक्ष गोलार्ध गोलाभ है, जिसकी भूमध्य रेखीय परिधि चालीस हजार पचहत्तर किलोमीटर और ध्रुवीय परिधि चालीस हजार किलोमीटर देखने को मिलेगी। और पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास आप देखेंगे बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर है और ध्रुवीय व्यास बारह हजार सात सौ तेरह किलोमीटर है। और पृथ्वी सूर्य के चारों ओर अंडाकार पथ पर तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट में पूरा एक चक्कर लगाती है और इसे परिक्रमण कहते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री का कोण झुकी हुई है और पृथ्वी के पश्चिम से पूर्व की ओर लट्टू की भांति घूमने को दैनिक गति कहते हैं और जिसके कारण आप देखते हैं दिन होता है, रात होती है। पृथ्वी के पश्चिम से पूर्व की ओर घूमने का प्रमाण फौकल्ट, न्यूटन की गेंद का प्रयोग, कुम्हार के वाक, वस्तु के भार परिवर्तन का प्रमाण है।
और जो आप देखते हैं कि पृथ्वी, मान लीजिए कोई ग्रह है वो अपनी अक्ष पर घूम रहा है, तब आप देखते हैं कि एक तरह से उसी के कारण दिन रात होता है। और जब आप देखिए सूर्य की परिक्रमा करता है तो पूरा वर्ष होता है, एक साल हो जाता है। पृथ्वी की दैनिक गति के कारण दिन रात का होना, किसी स्थान की स्थिति का ज्ञान, ग्रहों, ग्रह नक्षत्रों का पूर्व व पश्चिम घूमने का अनुभव, हवाओं, समुद्री धाराओं की दिशा, ज्वार भाटे का आना आदि क्रियाएं होती हैं। पृथ्वी को सूर्य के चारों ओर, चारों और तीन सौ पैंसठ, आप देखेंगे तीन सौ पैंसठ एक सही चार डिग्री दिन में घूमने की को वार्षिक गति कहते हैं। और वर्ष की अवधि एवं ऋतु परिवर्तन इसी का परिणाम है। और मध्यकालीन सूर्य की ऊंचाई में अंतर भी इसी का गति का परिणाम है। और 21 जून को सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होता है और इसे उत्तरी अयनांत या ग्रीष्म अयनांत, और 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत होता है, उसे मकर संक्रांति या शीत अयनांत कहते हैं। और 21 मार्च और 23 सितंबर को के दिन सूर्य की दिन किर, सूर्य की किर, दिन किरणें विषुवत रेखा पर सीधी चमकती हैं और 21 मार्च को बसंत विषुवत और 23 सितंबर को शरद विषुवत कह, कहते हैं। 21 मार्च और तेईस सितंबर, तेईस दिसंबर को 12 घंटे के दिन रात होते हैं। और हमारी पृथ्वी सूर्य की चंद्रमा हमारी पृथ्वी की परिक्रमा करता है। चंद्रमा में घूर्णन, परिक्रमण सूर्य से संबंधित गतियां हैं और इन गतियों के कारण और अपनी गोल आकृति के कारण पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा एक सीध में आ जाते हैं। और चंद्र ग्रहण सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी के आने आ जाने पर पड़ता है और सूर्य ग्रहण सूर्य पृथ्वी के बीच चंद्रमा के आ जाने पर पड़ता है। तो ये भी याद रखिएगा। अक्षांश, देशांतर, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, समय कटिबंध। पृथ्वी के केंद्र से भूपृष्ठ रेखा के उत्तर व दक्षिण में एक यामोत्तर पर किसी भी बिंदु की कोणीय मान माप अंशों, मिनटों और सेकंडों में व्यक्त की जाती है, वह अक्षांश कहलाती है। ये सब छोटी-छोटी बातें बता चुका हूँ पहले भी। और जबकि भूमध्य रेखा के उत्तर दक्षिण खींची गई कल्पित रेखाएं जो ध्रुवों तक वृत्तों का निर्माण करती हैं उन्हें अक्षांश रेखाएं कहलाती हैं। और कुल अक्षांश रेखाएं आप देखेंगे 90 उत्तर में और 90 दक्षिण में देखने को मिलेंगी। टोटल 180 हैं, माफ करिए 180 हैं। लेकिन आपको बता रहा हूं कि फिर से अगर भूमध्य रेखा को जोड़ दें तो टोटल आपकी 181 हो जाती है। जीरो को भूमध्य रेखा कहते हैं आप लोग। साढ़े तेईस डिग्री को उत्तरी अक्षांश उत्तरी कर्क रेखा और साढ़े बयासी, साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश उपध्रुवीय वृत्त कहलाता है। 90 डिग्री उत्तरी अक्षांश उत्तरी ध्रुव कहलाता है। साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश मकर रेखा कहलाता है और साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश उपध्रुव वृत्त कहलाता है और 90 डिग्री दक्षिणी अक्षांश दक्षिण ध्रुव कहलाता है। और किसी स्थान की कोणीय दूरी जो प्रधान या उत्तर जीरो डिग्री देशांतर के पूर्व व पश्चिम होती है इसे देशांतर कहलाती है। और देशांतर रेखा उत्तर, उत्तरी व दक्षिणी ध्रुव को मिलाकर खींची जाती है और यह पूर्व पश्चिम दिशा में 180 डिग्री तक की ही मापी जाती है और कुल देशांतर आप देखेंगे 360 होती है और प्रत्येक देशांतर पर चार मिनट का अंतर होता है और पंद्रह देशांतर पर आप देखेंगे पंद्रह डिग्री देशांतर पर एक घंटे का, नब्बे डिग्री देशांतर पर छः घंटे का और तीन सौ साठ देशांतर पर चौबीस घंटे का अंतर होता है। और यात्रा में इस समय समस्या के समाधान के लिए 180 डिग्री यामोत्तर एक काल्पनिक रेखा निर्धारित की गई है और इसे ही आप लोग अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कह देते हैं। और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को पार करते समय एक दिन घटा या बढ़ा दिया जाता है। जब कोई जलयान पश्चिम की ओर यात्रा करता है तो इस तिथि को पार करने करने पर एक दिन छोड़ देता है और जबकि पूर्व की ओर अगर यात्रा कर रहा है तो एक दिन यात्रा करने वाला दिन दोबारा गिनना पड़ता है। और पृथ्वी पर किसी विशेष स्थान का सूर्य की स्थिति से परिकल्पित समय स्थानीय समय कहलाता है और यह उस समय होता है जब जब भूमि पर किसी वस्तु की छाया लघुत्तम होती है और किसी देश से गुजरने वाली यामोत्तर से लिया गया समय उस देश का प्रमाणिक समय कहलाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इस तरह से आप देखेंगे कि आपकी देशांतर, अक्षांशर, अक्षांश और आप देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा और समय कटिबंध कवर होता है। और इससे जुड़ा हुआ कोई सवाल हो, कोई सुझाव मेरे लिए हो तो आप लोग ज़रूर बताइएगा। और अगली क्लास में हम लोग पृथ्वी की उत्पत्ति किस तरह से हुई है उस पर बात करेंगे, ठीक है। पृथ्वी की उत्पत्ति देखेंगे हम लोग।